जय हिंद दोस्तों, जिस नोटिफिकेशन का आपको बेसब्री से इंतजार था वो नोटिफिकेशन रिलीज हो चुका है और ना सिर्फ नोटिफिकेशन रिलीज हुआ है, उसके फॉर्म भी आज से भरना शुरू हो गए हैं। दोस्तों मैं बात कर रहा हूं Indian Air force के अग्निवीर के फॉर्म की, जिसमें हम एक्स वाई ग्रुप की बात करते हैं। दोस्तों अगर आपने ट्वेल्थ क्लास पास किया है, चाहे किसी भी स्ट्रीम से किया है, तो आप इस एग्जामिनेशन के लिए फॉर्म भर सकते हैं। और दोस्तों जैसे कि पब्लिक डोमेन में डिफरेंट चर्चाएं चल रही है कि अग्निवीर स्कीम में कई सारे मॉडिफिकेशंस आने वाले हैं, चेंजेस आने वाले हैं, तो डेफिनेटली स्कीम आपकी लाइफ चेंजिंग साबित हो सकती है। फॉर्म जरूर भरे, एग्जाम जरूर दे और अपने आप को आजमाएं, और अगर सिलेक्शन होता है तो जरूर जाएं, क्योंकि डेफिनेटली बहुत सारे इंप्रूवमेंट होंगे, कहीं ऐसा ना हो कि बाद में आपको पछताना पड़े। तो आइए देखते हैं इस नोटिफिकेशन में क्या-क्या खास बात है। सबसे पहले दोस्तों कि आपका जो नोटिफिकेशन है इसके अकॉर्डिंग फॉर्म जो भरना स्टार्ट होगा एट्थ ऑफ द जुलाई से लेकर के ट्वेंटी एट्थ ऑफ द जुलाई तक फॉर्म भरे जा रहे हैं, यानी कि आज दिनांक से आज 8 जुलाई को मैं वीडियो में रिलीज कर रहा हूं, 8 जुलाई से फॉर्म भरना स्टार्ट हो गए, ट्वेंटी एट्थ ऑफ द जुलाई तक फॉर्म चलेंगे, यानी टोटल 20 दिन तक फॉर्म के लिए विंडो ओपन रहेगी। आपको अंतिम दिनों का इंतजार नहीं करना है। नोटिफिकेशन का पीडीएफ प्रॉपर डाउनलोड करके इसमें जो इंस्ट्रक्शंस दिए उनको ठीक ठाक से पढ़ के और उसके बाद से तुरंत फुरत में जल्द ही इस फॉर्म को फिलअप कर देना है। दोस्तों इसके बाद में नेक्स्ट कि सर ये फॉर्म अभी भरे जा रहे थे, एग्जाम कब होगी? दोस्तों इस बार जो है सबसे बेहतरीन चीज जो हुई है कि आपको जो एग्जामिनेशन के लिए प्रॉपर टाइम मिल रहा है। जुलाई के बाद एग्जाम जो है एटीन्थ ऑफ द अक्टूबर से, यानी कि जुलाई, अगस्त, सितंबर और अक्टूबर, ये लगभग 3 से 4 मंथ्स का आपके पास में टाइम है। एटीन्थ ऑफ द अक्टूबर से एग्जामिनेशन स्टार्ट होगा। दोस्तों एक बात यहां क्लियर कट उन्होंने मेंशन की है कि ये जो नोटिफिकेशन है कमीशन ऑफिसर्स के या फिर पायलट्स के लिए नहीं है, ये सिर्फ एयरमैन एंट्री के लिए है। अब आगे और इस नोटिफिकेशन की खास बातें अगर हम देखें तो सबसे पहली बात आती है इसमें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के अंदर सबसे पहले हम बात करते हैं डेट ऑफ बर्थ की या Age की। तो दोस्तों ऐसे सभी बच्चे जिनका डेट ऑफ बर्थ थर्ड जुलाई 2004 और थर्ड जनवरी 2008 के बीच में काफी लंबा चौड़ा गैप यहां पर दिया गया है, थर्ड जुलाई 2004 से लेकर के थर्ड जनवरी 2008 के बीच में जो बच्चे जिनका डेट ऑफ बर्थ है, सारे बच्चे इस एग्जामिनेशन के लिए फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। In case a candidate clears all the stages of the selection procedure, then the upper age limit as on date of enrollment should be 21 years. तो बच्चों जिसका एक बार फॉर्म फिल हो जाता है वो बच्चा निश्चिंत हो जाता है, फिर उसकी ज्वाइनिंग होती ही होती है। तो आपको ये सारी चिंता नहीं करना है। यहां पर कुछ और भी अलग से इंस्ट्रक्शंस दिए हैं मैरिटल स्टेटस और प्रेगनेंसी को लेकर के। तो यहां ये कहा जा रहा है भाई अनमेरिड कैंडिडेट्स मेल फीमेल, यानी कि आपकी शादी नहीं हुई हो तो ही आप इसके लिए फॉर्म भर सकते हैं। दोस्तों अब बात करते हैं एजुकेशनल Qualification की। तो आप सब लोग जानते हैं कि सर यहां पर जो है दो अलग-अलग कैटेगरीज में फॉर्म फिलअप होते हैं। पहले हम इनको एक्स वाई ग्रुप कहते थे, अभी भी हालांकि है एक्स वाई ग्रुप ही, बट इन्होंने पूरे एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस को दो हिस्सों में बांट दिया है। पहला जो है वो है साइंस सब्जेक्ट्स, और साइंस का मतलब यहां पर इनका जो है मैथमेटिक्स है। तो ऐसे बच्चे जिन्होंने टेन प्लस टू किया है, मैथमेटिक्स, फिजिक्स इंग्लिश के साथ साथ, किस किस के साथ साथ, मिनिमम आपके पास मैथमेटिक्स, फिजिक्स और इंग्लिश होना चाहिए और आपने 20% ओवरऑल स्कोर किया हो और इंग्लिश में 50% मार्क्स आपके आए हों, सॉरी 50% आपका एग्रीगेट होना चाहिए और 50% ही आपका इंग्लिश में मार्क्स होना चाहिए। अगर आपने दोनों में एग्रीगेट आपका 50 है, साथ में इंग्लिश भी आपका 50 है, तो आप जो है इस फॉर्म को भरने के लिए एलिजिबल है। ये साइंस स्ट्रीम के लिए हो गया। ऐसे बच्चे जिनका जो है pass three years diploma course in engineering, ऐसे बच्चे जिन्होंने mechanical, electrical, electronics, automobile, computer science, instrumentation technology, information technology के डिप्लोमा किए हैं, कौन से डिप्लोमा, थ्री इयर्स के डिप्लोमा, वो बच्चे भी इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। आपके लिए भी ये फॉर्म्स ओपन है। अगर बच्चे ने टू इयर्स वोकेशनल कोर्स किया है और नॉन वोकेशनल सब्जेक्ट फिजिक्स और mathematics from educational boards recognized by central state and UT with 50% marks in aggregate, तो आप भी इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। तो यानी कि पीसीएम से ट्वेल्थ किया हुआ हो या फिर कोई डिप्लोमा कोर्स अगर किया है तो आप इस फॉर्म के लिए एलिजिबल हैं। दोस्तों अदर देन साइंस का मतलब होता है कि मैथमेटिक्स के अलावा आपने चाहे किसी भी सब्जेक्ट के साथ ट्वेल्थ किया हो, आपका एग्रीगेट जो है 50% होना चाहिए और इंग्लिश में मार्क्स भी 50% होना चाहिए। तो तमाम वो बच्चे, चाहे आपने आर्ट्स से किया हो, ह्यूमैनिटी आर्ट्स ह्यूमैनिटीज से किया हो, कॉमर्स से किया हो या फिर बायोलॉजी से किया हो, आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। एजुकेशनल Qualification बहुत बड़ी चीज नहीं है। एक और बड़ी बात कि जो भी बच्चा फॉर्म भरेगा वो बच्चा जो है एग्जाम दे पाएगा। तो दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से मैंने आपको सारी बातें बतलाई कि ये फॉर्म कौन कौन भर सकता है। तो बॉयज गर्ल्स दोनों भर सकते हैं, सभी सब्जेक्ट्स में ट्वेल्थ करने वाले बच्चे भर सकते हैं। फॉर्म भरना आठ से आठ जुलाई से 28 जुलाई तक होगा। एग्जामिनेशन 18 अक्टूबर से स्टार्ट होगी। डेट ऑफ बर्थ मैंने आपको बताया ही है, कौन कौन बच्चे क्या एजुकेशनल Qualification होती है ये सब मैंने बताया है। अगले वीडियो में बताऊंगा कि क्या इसके लिए स्ट्रेटेजी होना चाहिए, किस तरह से बच्चा पढ़ाई करे ताकि उसका airforce के इस अटेम्प्ट में पहले ही प्रयास में वो airforce का हिस्सा बन सके। दोस्तों अगर आपको ऑफलाइन बैचेस में तैयारी करना है तो Force Defence Academy पर 10 तारीख से airforce के ऑफलाइन बैच नए स्टार्ट हो रहे हैं। आप इन बैचेस का हिस्सा बन करके इन सिर्फ चार महीनों के अंदर अपनी किस्मत को बदल सकते हैं, किस्मत को चमका सकते हैं। तो देर किस बात की, आइए Force Defence Academy का ऑफलाइन कोर्स ज्वाइन कीजिए और अपनी सफलता को सुनिश्चित कीजिए। जय हिंद, जय भारत, इंकलाब जिंदाबाद, भारत माता की जय।